नमस्कार दोस्तों, आपके अपनी YouTube channel AK4 ACADEMY में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ बोर्ड असाइनमेंट 6। जी हाँ दोस्तों, छत्तीसगढ़ बोर्ड का मई जनवरी का असाइनमेंट आ गया है। तो class 12 का हिंदी का संपूर्ण हल इस वीडियो के माध्यम से हम प्रोवाइड कराएंगे और साथ में आपको हम पीडीएफ भी देंगे। तो छत्तीसगढ़ असाइनमेंट 6 के बारे में आज बात करेंगे। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए, जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो। यह रहा आपका पेपर दोस्तों, आप पेपर देख सकते हैं, 5 क्वेश्चन दिया हुआ है। पहला क्वेश्चन है, रस का अक्षय पात्र से कवि ने रचनाकर्म के किन विशेषताओं की ओर इंगित किया है, छोटा मेरा खेत कविता के आधार पर स्पष्ट कीजिए। तो इसकी आंसर की बात करेंगे तो आंसर आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है दोस्तों। ये रहा दोस्तों पहले क्वेश्चन के आंसर जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है। रस को अक्षय पात्र कवि ने रचनाकर्म के किन विशेषताओं की ओर इंगित किया, तो कवि ने रचनाकर्म के निम्नलिखित विशेषताओं की ओर इशारा इंगित किया। रचना कर्म का अक्षय पात्र कभी खाली नहीं होता, यह जितना बांटा जाता है उतना ही भरता जाता है, यह चिरकाल का आनंद देता है। अब ये इसी का है दोस्तों, यह छोटा खेत कविता के रूपक में स्पष्ट कीजिए। तो दोस्तों दोनों को लिखना है जिससे आपको पूरे के पूरे 4 नंबर मिल जाएं। कवि ने कवि के कर्म को कृषक के कार्य में समान बताया। किसान भी खेत के बीज होता है, वह जीवन को अंकुरित होकर फसल बनाता है और जनता का पेट भरता है, वह मनुष्य के दैहिक आवश्यकताओं को पूरी करता है। इसी तरह कवि ने कागज रूपी खेत पर अपने विचारों को बीज बोता है। कल्पना का आश्रय पाकर यह विकास विकसित विकसित होकर रचना का रूप धारण करता है। इस रचना को रस ने मनुष्य के मानसिक जरूरत पूरी होती है। इसी तरह हमारा दूसरा क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता साधन संपन्न थी, उसमें भव्यता का आडंबर नहीं था, कैसे समझा कर लिखिए। दोस्तों ये रहा दूसरा क्वेश्चन जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है। दूसरा क्वेश्चन क्या है ये आप पढ़ सकते हैं और इसका आंसर आपके स्क्रीन पर दिया हुआ है, तो इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए या वीडियो रोक कर लिख लीजिए। इसका पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, आप जाकर ज्वाइन कर लीजिए, आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा। इस लेख के आधार पर हम कहते हैं कि सिंधु सभ्यता साधन संपन्न थी, इसमें भव्यता का आडंबर नहीं था। इस बात के पीछे ठोस कारण है कि मोहनजोदड़ो शहर पर व्यवस्थित ढांचा और मकान बनावट, यदि पहली नज़र में यह बात सामने आ जाती तो वहाँ के सड़कों की बनावट सीधी साधी थी, उसमें उचित सड़क के रूप में चौड़ी और साफ थी। मकान की बनावट बहुत भ्रम भव्य नहीं थी। अधिकांश मकानों पर सामूहिक अधिकार था। स्ना स्नानघर और पूजा स्थल सामुदायिक भवनों आदि के आधार पर बात प्रमाणित होती थी। ताबों का उपयोग कपास और उपयोग खेती करने का प्रमाण दूसरे देशों में व्यापार आदि के माध्यम से पता चलता है कि सभ्यता हर तरह के साधन संपन्न करती है। हड़प्पा संगति में भव राजप्रसाद या मंदिर जैसे चीज़ें नहीं मिलती है। इसी के साथ वहाँ न तो राजाओं से जुड़े कोई भव्य चिन्ह मिलते हैं, न ही संतों महात्माओं की समाधियाँ। वहाँ मकान और उचित रूप से अगर मूर्ति शिल्प हैं तो छोटे-छोटे इसी प्रकार के औजार होते हैं। इसको पूरा का पूरा स्क्रीनशॉट कर लीजिए, आप पूरे के पूरे आंसर लिख दीजिएगा। Hundred to hundred percent sure है। और पीडीएफ के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, आप जाकर ज्वाइन कर लें तो आपको पीडीएफ मिल जाएगा। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। तो क्वेश्चन नंबर तीन जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, बगुलों के पंख को कविता के प्रतिपाद्य लिखिए। ये रहा दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन। तो बगुलों के पंख कविता एक सुंदर दृश्य कविता है। इसमें कवि के आकाश उड़ते बगुलों की पंक्ति को देखकर इस तरह कल्पनाएं करता है। ये क्वेश्चन नंबर तीन आप इसको देख सकते हैं।
दोस्तों
इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। तो क्वेश्चन नंबर चार में एप्लीकेशन पूछा गया है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चार में एप्लीकेशन पूछा गया है कि अपने नगर निगम नगर पालिका के अध्यक्ष को सड़कों में जो पानी भर जाते हैं उनसे मच्छर उत्पन्न होते हैं उसके बारे में पत्र लिखना है। तो आप देख सकते हैं, सेवा में नगर पालिका अध्यक्ष अपना पता लिखें, आप जहां का हैं उसको पता लिखें और सड़कों की मरम्मत हेतु महोदय मैं आपका ध्यान अपने मोहल्ले या गांव के कस्बे का सड़कों की ओर आकर्षित करना चाहता हूं जो काफ़ी लंबे समय से टूटी फूटी है। इन सड़कों में जगह जगह पर बड़े बड़े गड्ढे मौजूद हैं। बरसात के दिनों में इन गड्ढों में पानी भर जाता है जिससे यातायात की दिक्कत बढ़ जाती है और यह मार्ग मोहल्ले के गांव का मुख्य सड़क है। और यहाँ पास आपको लिख देना है कि इससे मच्छर उत्पन्न होती हैं, जैसे अनेक प्रकार की बीमारियाँ फैलती हैं। महोदय से अनुरोध है कि अपने मोहल्ले के गांव सड़क मुख्य सड़क मरम्मत जल्द से जरूर करवाई जाए, जिससे हम ग्रामवासी आपका सदा भारी रहेंगे। यह रहा दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार, अपना नाम लिख दीजिएगा, यहाँ पता और हस्ताक्षर। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की। तो क्वेश्चन नंबर पाँच जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, सिंधु सभ्यता की खूबी उसका सौंदर्य बोध है जो राजपोषित या धर्म पोषित ना होकर समाज पोषित था, ऐसा क्यों कहा गया है? दोस्तों हम बता दें कि class 12th के all to all CG board के असाइनमेंट वो भी जनवरी माह के हम अपने चैनल पर प्रोवाइड करा चुके हैं। अगर आप न देखे हो तो जाके चैनल पर देख सकते हैं और पीडीएफ भी हम साथ में शेयर करते हैं। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर पाँच के आंसर जो कि आपके स्क्रीन पर शो है। सिंधु घाटी के लोगों में कला तथा सुरुचि का महत्व ज़्यादा था, वास्तुकला या नगर नियोजन ही नहीं। धातु और पत्थर की मूर्तियां, मृदभांडे, उन पर चित्रित मनुष्य, वनस्पति और पशु पक्षियां की छवियां हैं। सुनिर्मित मोहरे और बारीकी उत्कृष्ट आकृतियाँ आकृतियां, खिलौने, केस विन्यास, आभूषण या ऊपर के सुघाड़ू अक्षरों का लिपि रूप सिंधु सभ्यता के तकनीक सिद्ध से ज़्यादा कला सिद्ध जाहिर करता है। खुदाई के दौरान जो वस्तुएं मिली थी, फिर जो भी निर्माण शैली तत्व में मिले, उनको यही बात निकाल कर आती है कि सिंधु सभ्यता समाज की प्रधान है। यह व्यक्तिगत न होकर सामूहिक थी। इसमें न तो किसी राजा का भाव था, न ही किसी प्रकार के धर्म विशेष का। इतना महत्व इतना अवश्य है कि राजाओं का ना कोई राजा होता है ना कोई, लेकिन आश्रित सभ्यता में नहीं थी। इसी बात के आधार पर यह बात कही जा सकती है कि सिंधु सभ्यता का संबंध समाज पोषित था। दोस्तों पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, आप जाकर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ऐप पर जाकर आप देख सकते हैं पूरा का पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। दोस्तों दोस्तों इसी तरह के नए इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। class 12th के all to all assignment class January माह का पूरा का पूरा मिल जाएगा। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, बाय।